इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस विडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मिदारी नहीं होगी. सिफाकाइन 250 टेबलेट एक एंटी बाउटिक दवा है, जो आपके शरीर में बैक्टीरिया से होने वाले संक्रमन के इलाज के लिए उपयोग की जाती है. यह फेफ़रों जैसे निमोनिया, कान, गले, नाक साइनस, मूत्र पत, त्वचा, कोमल उतकों, हड्यों और जोडों के संक्रमन में प्रभावी है. इसका इस्तिमाल सरजरी के दोरान संक्रमन को रोकने में भी किया जाता है. पेट खराब होने से बचाव के लिए सिफाकाइन 250 टेबलेट को भोजन के साथ लिया जाना चाहिए. डॉक्टर द्वारा निर्धारत शेडियूल के अनुसार आपको नियमित रूप से समान अंतराल पर इसे लेना चाहिए. इसे रोज एक ही समय पर लेने से आपको इसे लेना याद रहेगा. डोज इस बात पर निर्भर करेगी कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं. लेकिन आपको अपने डॉक्टर द्वारा बताए गए अनुसार इस एंटी फ्लू या सर्दी जैसे वाइरल इंफेक्शन के लिए काम नहीं करेगी. जरूरत नहोने पर भी एंटी बाउटिक का इस्तिमाल करने से यह भविश्य में होने वाले संक्रमन के लिए कम प्रभावी हो सकता है. इस दवा के सबसे आम साइड इफेक्ट में रैश, उल्टी, लीवर एंजाइम में बढ़ जाना, मिचली आना और डायरिया, दस्ट शामिल हैं. यह आम तोर पर हलके हैं, लेकिन अगर वे आपको परेशान करते हैं या कुछ दिनों से अधिक समय तक रहते हैं, तो अपने डॉक्टर को बताएं. इसका उप्योग करने से पहले, अगर आपको किसी भी एंटिबाउटिक से अलजी हैं, या किड्नी या लिवर समबंधी कोई समस्या हो, तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए. आपको अपने डॉक्टर को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताना चाहिए, जो आप ले रहे हैं, क्योंकि उन पर इस लगी हो तो विडियो को लाइक करें, और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके, नोटिफिकेशन बेल आइकान पर क्लिक करें, और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें, धन्यवाद.